साथ संगर जी प्यार से कहना धाननकार जी मुंबई जोन का आज जहां समागम रूप ये सभी ने सीकानन लिया और कैसे फिर जहां पिछले कुछ महीनों से ये हफ़ते में तीन दिन जिसमें फ्राइडे इंडिया के बाहर की सत्संग और वेंस्देश को भारत वर्ष से तो आज जहां ये उस रूप में तो आखरी जोनल टूर है जो अब देश विदेश सभी के उस रूप में तो पूरन हो गए आज तो दातार ये किरपा करे कि अब फिजिकली हर जगे जाकर आप संतों के वीच पहुँच कर सत्संग का आनन लिया जाए और कैसे हर एक संत के मन के भाव यही रहे कि ये निराकार ये सचाई इसको पहचान ले और अपने आप ही खुद की पहचान हो जाती है तो कैसे हमने हमेशा जहां पूरे संसार के लिए एक अच्छा इंसान बनना है खुद के लिए भी और सभी के लिए ही तब ही ये जो आज पंक्ती भी दासी के स्टेज के पीछे कि मानव को मानव हो प्यारा एक दूसरे का बने सहारा कि फिर एक हर इंसान को दूसरा इंसान प्यारा कैसे लग सकता है वो जब बीच में प्रमात्मा देख लेते हैं तो फिर सभी अपने सभी प्यारे लगते हैं और जो ये second stage की बात है कि फिर हमने एक दूसरे का सहारा बनना है तो वो सहारा कैसे बन सकते हैं तो वो अपने आपको अगर हम दिन में देखें कि चाहे हम कितने भी busy हूँ तो छोटी छोटी चीजें किसी के लिए समय निकालना चाहे कभी अपना भी दिन अगले दिन सुभा early start होता है पर किसी के लिए अगर हम उपस्तित हो सकें चाहे अपनी mean sacrifices में होए या फिर पूरे दिन में अगर ये लगे कि हमने कैसे अपने आपको एक दूसरे के लिए हमेशा ready रखना है कि हर किसी की जहां जैसी जरूरत है तो हम सेवा अपनी अरपन कर सकें क्योंकि उसको अगर हम एक मदद का भाव मन में लाएंगे तो हर कोई जहां अपना है कोई पराया नहीं मदद तो पराया रूप ले लेती है पर सेवा एक समर्पित रूप होती है तो ऐसे ही ये समर्पित भाव से संत हमेशा जहां सेवा करते आए हैं सत्संग से एक संत्मती हरेक की भाव सुनने का भी मौका मिलता है अपने भी ये संतों के साथ जब शेयर होते हैं thoughts तो कैसे फिर एक अपने अंदर की clarity और बढ़ जाती है अपने अंदर के गुंड multiply हो जाते हैं अपने जीवन में अपने पलपल में हम और अच्छे से अपने कि अपने दार को एक positively establish कर पाते हैं एक खुद को भी जहां वो एहसास आता है कि जो है इस पर्मात्मा का दिया बहुत ही खुब सूरत हर पल ये पूरी जिंदगी का और वहां एक दिल हमेशा उत्साहित रहता है कि पूरे संसार को ही कैसे हम और जाधा अनन दे सकें और जाधा खुशी दे सकें किसी के लिए किस तरह एक अपने आपको समर्पित रूप में उनके लिए भी कुछ कर सकें तो कैसे मन में भी फिर ये निरंकार ही हर समय हर पल इसी का चेता इसी का ध्यान ये समर्ण रूप में भी तो हर कोई जहां अपने जीवन में यही बात कि अपने आपको जहां ठीक रखा जाए कोई गलती होने पर अपने आपको कोसने की बजायदातार से बख्षवाना कि ये आगे से ना हो और वही संसार के हर इंसान के लिए दिल से ये कामना कि हर कोई हमेशा इस ही जीवन में जो जिन्दगी के हर पल है उनको कैसे हर पल को टोटालिटी में हर पल को पूरन रूप में एक अच्छे रूप में ही जीए जाए और किस तरह हम अपने दिमाग पे कोई ऐसी बात को हावी न होने दें जो हम इंसानियत तो हैं पर हमारी इंसानियत कम कर दें तो एक इंसान का असली रूप ये इंसानियत हर एक में जहां हर पल छलके और वो संभव भी तब जब ये निराकार परमात्मा इस भगवान का हमेशा एक एहसास मन में होता है और फिर अपने आप ही एक भैतर इंसान बनने की चाह हमेशा लगी रहती है तो जहां बहुत ही सारे गुन संसार में हैं हम जहां पे ये कंकं से भी शिक्षा लेते हैं अपनी लाइफ में प्राक्टिकल स्पिरिच्वालिटी भी जीते हैं तो ऐसा करते हुए अपने आपको सुधारने के लिए बहुत ही ये हमारे पास पल हैं जीवन के और दिन के कितने हैं हर पल में भी अगर कुछ पल और कुछ नया अच्छा सीख के आगे की जीवन को सुखमई किया जा सकता है वहीं हर पल अपने अंदर के ये जो नेगिटिव भाव हैं उनको भी अपने अंदर से एक निकाला जा सकता है तो अगर हम यही समझ लें कि एक दिन अभी से आज से ही अगर अपने आप के बारे में उस तरह आनलाइस करके कि हमें और क्या सीखना है और क्या अपने मन के भाव गवाने हैं उसी पे अगर ध्यान दें और हर दिन फिर इसी प्रकार चलता रहे तो फिर हमारे पास समय ही नहीं है कि किसी दूसरे की खामी देखें और जब भी कुछ दिखे भी तो फिर यही भाव आए कि ये चीज अगर इनकी हमें पसंद नहीं आई दातार किरपा करना कि ये अब को जहां सही रखना है वहां कोशिश हर किसी को भी हम अपने कर्मों द्वारा संभाल पाएं साथ संग्यार आई